प्रणाम मेरे प्यारे श्रोतागणों, मैं Kathavachak Ankur आज आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहा हूँ Bado Ke Jeevan Se Shiksha के अंतर्गत कथा Athithi-Sevi Maharaj Rantidev. महाराज संस्कृति के पुत्र महाराज रंतिदेव बड़े ही अतिथि सेवी थे। हम लोग यात्रा में थके, भूखे प्यासे जब कोई घर देखकर वहाँ जाते हैं तो हमारे मन की क्या दशा होती है, यह तो यात्रा में जैसे कभी थक कर कहीं जाना पड़ा हो तो उसे पता है। ऐसे अतिथि को बैठने के लिए आसन देना, मीठी बात कहकर उसका स्वागत करना, उसे हाथ पैर धोने तथा पीने को जल देना और हो सके तो भोजन कराना बड़े पुण्य का काम है। जो अपने घर आए अतिथि को फटकारता और निराश करके लौटा देता है, उसके सारे पुण्य नष्ट हो जाते हैं। महाराज रंतिदेव इतने बड़े अतिथि सेवी थे कि अतिथि की इच्छा के जानते ही उसकी इच्छित वस्तु उसे दे देते थे। उनके यहाँ रोज हजारों अतिथि आते थे। इस प्रकार बांटते बांटते महाराज का सब धन समाप्त हो गया। वे कंगाल हो गए। महाराज रंतिदेव ने निर्धन हो जाने पर राजमहल छोड़ दिया। स्त्री पुरुष के साथ वे जंगल के रास्ते यात्रा करने लगे। क्षत्रिय को भिक्षा नहीं मांगना चाहिए, इसलिए वन के कंद मूल फल आदि से वे अपना तथा स्त्री पुत्र का काम चलाते थे। बिना मांगे कोई कुछ दे देता तो उसे ले लेते थे। एक बार महाराज रंतिदेव चलते हुए ऐसे वन में पहुंचे जहां भोजन के योग्य कंद मूल फल तो क्या पत्ते भी नहीं थे। उस वन में जल का नाम नहीं था। भूख से रानी और राजकुमार छटपटाने लगे। प्यास के मारे गला सूख गया। पूरे अड़तालीस दिन तक उन लोगों को एक बूंद जल तक नहीं मिला। उनचासवें दिन महाराज रंतिदेव उस वन के बाहर पहुंच गए। पास की किसी बस्ती के एक मनुष्य ने उन्हें आदरपूर्वक घी मिला खीर, हलवा और शीतल जल लाकर दिया। महाराज रंतिदेव ने बड़ी शांति से वह सब सामान लेकर भगवान को भोग लगाया। अड़तालीस दिन के उपवास से मरने मरने को हो रहे महाराज के मन में उस समय भी यही दुख था कि जीवन में पहली बार आज किसी अतिथि को भोजन कराए बिना उन्हें भोजन करना पड़ेगा। उसी समय एक ब्राह्मण आए। वे भूखे थे। उन्होंने भोजन मांगा। राजा रंतिदेव बड़े प्रसन्न हुए। उन्होंने बड़े आदर से ब्राह्मण को भोजन कराया। जब ब्राह्मण भरपेट भोजन करके चले गए तब बचे सामान से राजा ने स्त्री और पुत्र का भाग उन्हें बांटकर दे दिया। अपना भाग लेकर वे भोजन करने जा रहे थे कि एक भूखा शूद्र आ गया। राजा ने उसे भी भोजन कराया, लेकिन शूद्र के जाते ही एक और अतिथि आ पहुंचा। उसके साथ कई कुत्ते थे। वह अतिथि और उसके कुत्ते भी भूखे थे। राजा ने सब भोजन अतिथि तथा उसके कुत्तों को आदरपूर्वक दे दिया।
अब उनके पास थोड़ा सा पानी बच रहा था। राजा रंतिदेव के भाग्य में वह पानी भी नहीं था। प्यास के मारे उनके प्राण निकले जा रहे थे, किंतु जैसे ही वे पानी पीने चले, एक चांडाल यह पुकारता हुआ आ पहुंचा, महाराज, मैं चांडाल हूँ, प्यास से मेरे प्राण जा रहे हैं, दो घूंट जल मुझे देने की कृपा कीजिए। महाराज रंतिदेव की आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने भगवान से प्रार्थना की, प्रभु, यदि मेरे इस जल दान का कुछ पुण्य हो तो उसका फल मैं यही चाहता हूँ कि संसार के दुखी प्राणियों का हर दुख दूर हो जाए। बड़े प्रेम से उस चांडाल को महाराज ने वह बचा हुआ पानी भी पिला दिया। चांडाल के जाते ही महाराज रंतिदेव भूख प्यास के मारे मूर्छित होकर गिर पड़े। लेकिन उसी समय वहां भगवान ब्रह्मा, भगवान विष्णु तथा भगवान शंकर और धर्मराज प्रकट हो गए। ये देवता ही ब्राह्मण, शूद्र, कुत्ते से घिरे अतिथि तथा चांडाल बनकर रंतिदेव के पास आए थे। महाराज रंतिदेव ने अतिथि सेवा रूप धर्म के प्रभाव से ही भगवान के दर्शन को प्राप्त किया। धन्यवाद।